हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Villagers concept में। और दोस्तों, जैसा कि आप लोग जानते हैं कि अभी हम लोग Bihar SSC के लिए मॉडल प्रैक्टिस सेट कवर कर रहे हैं गुरु रहमान सर के द्वारा जो बुक निकाला जाता है उस बुक को। और आज जो है हम लोग देखने जा रहे हैं इस बुक का मॉडल प्रैक्टिस सेट नंबर दस, ठीक है। आइए शुरू करते हैं आज का सेशन। लेकिन उससे पहले बता दें आप लोगों को कि इस बुक का इससे पहले हम लोग नौ मॉडल प्रैक्टिस सेट जो है ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। तो अगर आप लोग वो वीडियो नहीं देखें तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दे दिया जाएगा, आप लोग यहाँ से देख लीजिएगा या फिर हमारे चैनल के प्लेलिस्ट में जाके आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो आइए शुरू करते हैं आज का सेशन और देखते हैं मॉडल प्रैक्टिस सेट नंबर दस का यहाँ पे पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। तो देखिए क्वेश्चन नंबर फर्स्ट जो दिया हुआ है कह रहा है इसमें कि बंगाल विभाजन 1905 के समय भारत का गवर्नर जनरल कौन था। सही आंसर हो जाएगा देखिए लॉर्ड कर्जन जो है उस समय भारत के गवर्नर जनरल थे। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए अगला क्वेश्चन दिया हुआ कह रहा है इसमें कि नौजवान सभा की स्थापना किसने की थी। नौजवान सभा की स्थापना किसने की थी? सही आंसर है भगत सिंह के द्वारा जो है नौजवान सभा की स्थापना की गई थी, ठीक है। और इसकी जो स्थापना हुई थी वह उन्नीस सौ छब्बीस ईस्वी में हुई थी, यह भी याद रखिएगा फ्रेंड्स आप लोग, ठीक है। तो अपना ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा। आप चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए कह रहा है इसमें कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे। भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम अध्यक्ष कौन थे? सही आंसर है व्योमेश चंद्र बनर्जी, जिसको कि डब्ल्यू सी बनर्जी भी कहा जाता है। तो ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर हो जाएगा। बात करें अगर भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की तो फ्रेंड्स देखिए इसकी इसकी जो स्थापना है वह अठारह सौ पचासी ईस्वी में हुई थी, ठीक है, याद रखिएगा। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही आंसर। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। देखिए कह रहा है इसमें कि सती प्रथा पर प्रतिबंध किसके काल में लगाया गया था? तो यह लगाया गया था लॉर्ड विलियम बेंटिक के काल में। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही आंसर। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन। कह रहा है इसमें तहजीब उल अखलाक नामक पत्रिका किसके द्वारा प्रकाशित होती थी? तो यह प्रकाशित होती थी सैयद अहमद खां के द्वारा। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए कह रहा है इसमें कि नागरिकता कानून में संशोधन करने का अधिकार किसे प्राप्त है? तो देखिए फ्रेंड्स यह प्राप्त है केवल संसद को। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही आंसर। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पे। देखिए कह रहा है इसमें कि भारत का उपराष्ट्रपति कौन है। भारत का उपराष्ट्रपति वर्तमान में कौन है? तो श्री जगदीप धनखड़ जो है देखिए यह भारत के वर्तमान में उपराष्ट्रपति हैं। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे। देखिए कह रहा है इसमें कि किस प्रधानमंत्री ने एक बार पद से हटने के बाद दोबारा पद संभाला था? तो वह प्रधानमंत्री थे इंदिरा गांधी थी वो, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे। देखिए कह रहा है इसमें कि चुनावों में नोटा का विकल्प अपनाने वाला पहला राज्य कौन है? तो देखिए पहला राज्य था वो छत्तीसगढ़। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही आंसर। वर्ष 2013 ईस्वी में छत्तीसगढ़ विधानसभा चुनाव में सर्वप्रथम नोटा का विकल्प अपनाया गया था, ठीक है। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स यहाँ पे। कह रहा है इसमें कि केंद्र राज्य वित्त संबंध का निर्धारण कौन करता है? इसका निर्धारण कौन करता है? तो इसका निर्धारण करता है वित्त आयोग। ऑप्शन नंबर बी होगा। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे यहाँ पे। देखिए कह रहा है इसमें कि सांपों की विष ग्रंथियां किसकी समांग है? किसकी समांग है? सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। देखिए ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा कशेरुकी प्राणियों की लार ग्रंथियां के समांग हो जाएगा। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए।
देखिए इसमें कह रहा है कि प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत आते हैं। प्रथम पोषक स्तर के अंतर्गत कौन आते हैं इसमें? तो वह आते हैं देखिए हरित पादप, ऑप्शन नंबर डी होगा। नेक्स्ट है डीएनए में उपलब्ध कौन सा यौगिक एमिनो अम्ल नहीं बनाता है, कौन सा है वो? तो देखिए वह हो जाएगा टायरोसिन। टायरोसिन जो है इसका सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अब चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। देखिए यहाँ पे जो नेक्स्ट दिया हुआ है कि मानव हृदय में कितने कक्ष होते हैं, मानव हृदय में कितने कक्ष होते हैं? तो मानव हृदय में टोटल चार कक्ष होते हैं, ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट है मनुष्य की खोपड़ी में कुल कितनी अस्थियां होती है? सही आंसर इस क्वेश्चन का टोटल अट्ठाईस अस्थियां होती है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद आइए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए कह रहा है इसमें कि निम्न में से किस मुद्रा का रुपये की तुलना में सबसे अधिक मूल्य है? तो देखिए जो यहाँ पे जो चार ऑप्शन दिया है उसमें से पाउंड इस क्वेश्चन का सही आंसर हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा फ्रेंड्स। नेक्स्ट है भारत में मौद्रिक नीति कौन बनाता है? भारत में मौद्रिक नीति कौन बनाता है? तो देखिए यहाँ पे दो ऑप्शन दिया हुआ है, केंद्र सरकार, भारत का औद्योगिक वित्त निगम। आइए इसका और ऑप्शन देख लीजिए यहाँ पे। देखिए फ्रेंड्स इसका जो है ऑप्शन यहाँ पे और दिया हुआ है दो ऑप्शन, भारतीय रिजर्व बैंक दिया हुआ है और भारत का औद्योगिक विकास बैंक दिया हुआ है। तो सही आंसर इसका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, भारतीय रिजर्व बैंक बनाता है, ठीक है। उसके बाद चलिए अब अगला क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हो जाएगा थर्टी थ्री। और देखिए फ्रेंड्स इसमें कह रहा है कि भारतीय रिजर्व बैंक के प्रतीक चिन्ह पर कौन सा पशु अंकित है? कौन सा पशु अंकित है? सही आंसर है देखिए बाघ, ऑप्शन नंबर बी होगा। नेक्स्ट है भारत में सबसे अधिक व्यय निम्न में से किसके आयात पर किया जाता है? तो देखिए यह किया जाता है खनिज तेल के आयात पर। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेंगे यहाँ पे। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया हुआ फ्रेंड्स कह रहा है इसमें कि स्किल इंडिया मिशन योजना का उद्देश्य क्या है? स्किल इंडिया मिशन योजना का उद्देश्य क्या है? तो इसका मुख्य उद्देश्य है युवाओं में कौशल विकास करना, ऑप्शन नंबर ए होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए इसमें कह रहा है कि मानव के श्वेत रक्त कणों का व्यास होता है लगभग कितना? इसका व्यास लगभग कितना होता है? तो इसका व्यास लगभग होता है zero point zero zero seven M M, option number A होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लेंगे। यदि एक पिता का रक्त वर्ग ए है और माता ओ, तो बताइए कि बताइए कि उनके पुत्र का निम्नलिखित में से कौन सा वर्ग हो सकता है? सही आंसर है देखिए इसका यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए और बी दोनों हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए और बी यहाँ पे देखिए दोनों हो जाएगा, ओ भी हो सकता है और ए भी हो सकता है। उसके बाद चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लेंगे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, कह रहा है इसमें कि मनुष्य शरीर में खून की शुद्धिकरण प्रक्रिया को क्या कहा जाता है? सही आंसर इस क्वेश्चन का देख लीजिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। देखिए इसे डायलिसिस कहा जाता है, ऑप्शन नंबर ए होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए यहाँ पे कह रहा है इसमें कि वर्तमान समय में आसियान के सदस्य देशों की संख्या कितनी है? वर्तमान समय में आसियान के सदस्य देशों की देशों की संख्या कितनी है? सही आंसर है दस देश है वर्तमान में, ऑप्शन नंबर ए होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए कह रहा है इसमें कि प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी राफेल नडाल किस देश से है? प्रसिद्ध टेनिस खिलाड़ी राफेल नडाल किस देश से है? सही आंसर है यह स्पेन के खिलाड़ी हैं, ऑप्शन नंबर सी होगा।
नेक्स्ट है कि सीवी रमन को किस वर्ष नोबेल पुरस्कार दिया गया था? सीवी रमन को किस वर्ष नोबेल पुरस्कार दिया गया था? तो देखिए उनको 1930 ईस्वी में जो है नोबेल पुरस्कार दिया गया था। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, भारत रत्न पुरस्कार सबसे पहले किसे मिला था? भारत रत्न पुरस्कार सबसे पहले किसे मिला था? तो देखिए दो ऑप्शन यहाँ पे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद और एस राधाकृष्णन है, तो इन्हीं को मिला था सबसे पहले, डॉक्टर एस राधाकृष्णन को। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद चलिए हम नेक्स्ट देख लीजिए। जब देखिए यहाँ पे जो नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, कह रहा है इस क्वेश्चन में कि सलमान रुश्दी के द्वारा लिखित पुस्तक का नाम क्या है? सलमान रुश्दी के द्वारा लिखित पुस्तक का नाम क्या है? तो देखिए इस पुस्तक का नाम है the satanic the satanic verses, option number D हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट देख लेंगे यहाँ पे। देखिए कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में से कौन गर्म धारा है? निम्नलिखित में से कौन गर्म धारा है? तो वह हो जाएगा यहाँ पे देखिए अलास्का की जो धारा या गर्म जल धारा है, ऑप्शन नंबर डी इसका सही आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट देख लेंगे। देखिए कह रहा है इसमें कि मानसूनी पवन का संबंध मुख्यतः किस महाद्वीप से है? मुख्यतः किस महाद्वीप से है? तो देखिए इसका संबंध एशिया, ऑप्शन नंबर बी होगा। उसके बाद देखेंगे यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि भारत में जलप्रपात अधिकतर संख्या में कहाँ मिलता है? भारत में जलप्रपात अधिकतर संख्या में कहाँ पे मिलता है? तो यह मिलता है दक्षिण भारत में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर होगा। देखेंगे यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि भारत किस महासागर के शीर्ष पर स्थित है? भारत किस महासागर के शीर्ष पर स्थित है? तो यह स्थित है देखिए हिंद महासागर के शीर्ष पर, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। आइए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि मैंग्रोव या सुंदरी वन किसे कहा जाता है? तो देखिए फ्रेंड्स यह कहा जाता है ज्वारीय अथवा दलदली वन को। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। उसके बाद चलिए अब अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए फ्रेंड्स यहाँ पे जो अगला क्वेश्चन देखिए हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 62। देखिए ठीक है, और इसमें कह रहा है कि वृक्क के प्रति मिनट एंजाइम ट्रिप्सिन उत्प्रेरक का आ, कार्य करता है। सही आंसर हो जाएगा देखिए इसका ऑप्शन नंबर हो जाएगा देखिए इस क्वेश्चन का सी, यानी कि प्रोटीन को एमिनो अम्ल में, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद चलिए नेक्स्ट देख लीजिए, कह रहा है इसमें कि ध्वनि के पुनरुत्पाद के लिए एक सीडी ऑडियो प्लेयर में प्रयुक्त होता है, क्या प्रयुक्त होता है? तो इसमें देखिए लेजर बीम प्रयुक्त होता है, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही आंसर। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए यहाँ पे क्या कह रहा है। देखिए इसमें कह रहा है कि रमन प्रभाव का प्रकाश की उन किरणों से संबंध है जो आर पार जाती है, जो आर पार जाती है, सही हो जाएगा सभी पारदर्शी माध्यम के, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। देखिए नेक्स्ट कह रहा है इसमें कि एक इलेक्ट्रॉनिक पुंज को फास्फोरस कोटेड पर्दे पर फोकस कर प्रतिबिंबों को पर्दे पर जनित करना क्या कहलाता है? तो देखिए फ्रेंड्स यह कहलाता है raster scan, option number C हो जाएगा सही आंसर। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए, कह रहा है इसमें कि वैश्विक भूख सूचकांक 2022 में भारत की स्थिति क्या है? तो इसमें भारत की स्थिति है 107वां स्थान मिला भारत को इसमें, ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, यहाँ पे क्वेश्चन नंबर 67 हो जाएगा। और देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि चक्रवाती तूफान सितरंग भारत के किस राज्य में आया था? सितरंग भारत के किस राज्य में आया था? सही आंसर देखिए यह पश्चिम बंगाल में आया था, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। उसके बाद देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है इसमें कि अंतर्राष्ट्रीय सौर गठबंधन की पांचवी बैठक कहाँ संपन्न हुई है? तो देखिए फ्रेंड्स यह बैठक संपन्न हुई है नई दिल्ली में, ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही आंसर। अब देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए नेक्स्ट यहाँ पे कह रहा है कि कि एफटीएफ ने किस देश को अपने ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया है? किस देश को ग्रे लिस्ट से बाहर कर दिया गया, कर दिया है? तो यह देखिए वह देश है पाकिस्तान, ऑप्शन नंबर डी होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे, कह रहा है इसमें कि इप्सामार नेवी संयुक्त अभ्यास 2022 कहाँ संपन्न हुआ? तो यह संपन्न हुआ पोर्ट एलिजाबेथ में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है इसमें खालसा पंथ के संस्थापक थे। खालसा पंथ के संस्थापक कौन थे? तो वह थे Guru Gobind Singh, option number A होगा। अगला है कि महावीर स्वामी का जन्म कहाँ पे हुआ था? तो देखिए फ्रेंड्स इनका जन्म हुआ था कुंडग्राम में, ऑप्शन नंबर बी इसका सही आंसर है। अब चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। देखिए क्वेश्चन नंबर यहाँ पे जो 73 दिया हुआ है, कह रहा है कि बौद्ध साहित्य को क्या कहा जाता है? बौद्ध साहित्य को क्या कहा जाता है? तो इसे त्रिपिटक कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए फ्रेंड्स कह रहा है इसमें कि किताब उल हिंद पुस्तक के लेखक कौन है? किताब उल हिंद पुस्तक के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक के लेखक हैं अलबरूनी, ऑप्शन नंबर सी होगा। नेक्स्ट है मुगल बादशाह अकबर का मकबरा कहाँ है? मुगल बादशाह अकबर का मकबरा कहाँ है? तो यह है सिकंदरा में, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पे दिया हुआ क्वेश्चन नंबर हो जाएगा 78। और देखिए फ्रेंड्स कह रहा है इसमें कि बिहार में रज्जू मार्ग कहाँ है? बिहार में रज्जू मार्ग कहाँ है? तो यह है राजगीर में, ऑप्शन नंबर डी होगा। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए कह रहा है इसमें कि बिहार का पहली हिंदी फिल्म कौन है? बिहार का पहली हिंदी फिल्म तो देखिए वह हो जाएगा कल हमारा है, ठीक है। 79 का यहाँ पे क्या हो जाएगा? कल हमारा है, भारत बिहार का जो है यह पहला हिंदी फिल्म है। ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन दिया हुआ है, कह रहा है इसमें कि बिहार में प्रथम चीनी मिल कहाँ खुला था? बिहार में प्रथम चीनी मिल कहाँ खुला था? तो यह खुला था मढ़ौरा में, ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही आंसर। और ये मढ़ौरा कहाँ है? तो यह सारण जिला में है, याद रखिएगा। कौन से जिला में है? यह सारण जिला में है। अब चलिए नेक्स्ट देख लेंगे यहाँ पे। देखिए कह रहा है इसमें कि सिल्क सिटी के नाम से बिहार का विख्यात शहर कौन सा है? तो वह शहर है भागलपुर, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए। इसमें है कि कोसी नदी घाटी परियोजना किसकी है? कोसी नदी नदी घाटी परियोजना किसकी एक परियोजना है? सही आंसर हो जाएगा यहाँ पे देखिए उपरोक्त सभी का हो जाएगा, ठीक है, उपरोक्त सभी का हो जाएगा। नेपाल सरकार का भी है, भारत सरकार, बिहार सरकार का। ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है फ्रेंड्स। आइए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए कह रहा है इसमें कि खगोलीय दूरदर्शी से बना प्रतिबिंब होता है, कैसा प्रतिबिंब होता है? सही आंसर है देखिए इसका ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा, काल्पनिक और बड़ा होता है प्रतिबिंब। ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए कह रहा है इसमें कि कैमरे का द्वारक और कपाट गति का निम्नलिखित में से कौन सा संयोग अधिकतम उद्भासन होने देगा? तो देखिए सही हो जाएगा इसका ऑप्शन नंबर यहाँ पे बी हो जाएगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। यहाँ पे क्वेश्चन नंबर हो जाएगा नाइन्टी नाइन।
और देखिए इस क्वेश्चन में कह रहा है कि मानव शरीर का सामान्य तापक्रम अंठानवे दशमलव चार डिग्री फ़ारेनहाइट है, इसके बराबर डिग्री सेल्सियस में तापक्रम कितना हो जाएगा? तो देखिए सही हो जाएगा इस क्वेश्चन का यहाँ पे thirty six point eight nine degree Celsius हो जाएगा, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर होगा। देखेंगे यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, कह रहा है कि ताप अस्थाई खाली जगह दिया हुआ स्थिर बनाए रखने का एक साधन है। ताप अस्थाई स्थिर बनाए रखने का एक साधन है, तो देखिए वह जाएगा यहाँ पे टेम्परेचर। ताप अस्थाई जो है यह ताप स्थिर बनाए रखने का एक साधन है, तो ऑप्शन नंबर बी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अब चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन जो यहाँ पे दिया हुआ है फ्रेंड्स, कह रहा है इस क्वेश्चन में कि ठंडे देशों में पारा के स्थान पर एल्कोहल को तापमापी द्रव के रूप में वरीयता दी जाती है, क्योंकि क्यों दी जाती है? तो क्योंकि एल्कोहल का द्रव्य द्रव्यांक जो है वह निम्न स्तर होता है, तो ऑप्शन नंबर ए इसका सही आंसर होगा। अब नेक्स्ट देखेंगे, देखिए नेक्स्ट कह रहा है इसमें कि डेजर्ट कूलर द्वारा शीतलन किस पर आधारित होता है, किस पर आधारित है? तो वह आधारित है वाष्पन शीतलन पर। ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही आंसर। देखेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन, देखिए इसमें कह रहा है कि पानी से भारी पानी से भारी डाट लगी बोतल जमने पर टूट जाएगी, क्योंकि क्यों टूट जाएगी? तो जमने पर जल का आयतन बढ़ जाता है, तो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा इसका सही आंसर। देखेंगे नेक्स्ट, देखिए कह रहा है इसमें कि कॉस्मिक किरणें, कॉस्मिक किरणें सही आंसर है आवेशित कण होती है, कॉस्मिक किरणें जो है यह आवेशित कण है, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही। नेक्स्ट है गार्डियन कहाँ का समाचार पत्र है, गार्डियन कहाँ का समाचार पत्र है? तो यह है लंदन का, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही आंसर। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए। देखिए नेक्स्ट कह रहा है कि सीमा सुरक्षा बल यानी कि बीएसएफ की स्थापना किस वर्ष में की गई थी? तो इसकी स्थापना हुई थी उन्नीस सौ पैंसठ ईस्वी में। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। अब देख लीजिए यहाँ पे अगला क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए कह रहा है इसमें कि विश्व बैंक का मुख्यालय कहाँ है? विश्व बैंक का मुख्यालय सही आंसर है, देखिए इसका मुख्यालय वाशिंगटन डीसी अमेरिका में है। ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा इसका सही आंसर, ठीक है फ्रेंड्स। और इसकी जो स्थापना हुई थी वह उन्नीस सौ चौवालीस ईस्वी में हुई थी, यह भी याद रखिएगा, ठीक है। अब आइए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है इसमें कि महापरिनिर्वाण दिवस किसकी याद में मनाया जाता है? सही आंसर इसका हो जाएगा देखिए यहाँ पे ऑप्शन नंबर ए। उसके बाद चलिए अगला क्वेश्चन देखेंगे। देखिए कह रहा है इसमें कि प्रथम विश्व युद्ध का कारण किन दो देशों के बीच का वैमनस्य था? सही आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का देखिए ऑप्शन नंबर बी जर्मनी और फ्रांस का था, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर होगा। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन यहाँ पे कह रहा है इस क्वेश्चन में, कह रहा है इसमें कि खादर किस तरह की मिट्टी को कहा जाता है? तो यह कहा जाता है देखिए नवीन जलोढ़क मिट्टी को, ठीक है। ऑप्शन नंबर बी डी जो है इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर होगा। चलिए नेक्स्ट देख लीजिए, कह रहा है कि अमेरिका की टेनेसी योजना के मॉडल पर भारत में किस नदी घाटी परियोजना को विकसित किया गया है? तो देखिए वह है दामोदर नदी घाटी परियोजना। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा इसका सही आंसर। देख लेंगे यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन, कह रहा है कि मीना जनजाति भारत में कहाँ पाई जाती है? सही आंसर है राजस्थान में पाई जाती है। ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा इसका सही आंसर। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है फूलों की कृषि को क्या कहा जाता है? फूलों की कृषि को सही आंसर है फ्लोरिकल्चर कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए होगा। अब चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए फ्रेंड्स, कह रहा है इसमें कि विश्व का सबसे महत्वपूर्ण और व्यस्त जल जलमार्ग कौन सा है? तो देखिए वह है उत्तरी अटलांटिक सामुद्रिक जलमार्ग। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। चलिए।
आइए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित में से किसका उपयोग विस्फोटक के उत्पाद में उत्पादन में किया जाता है। सही आंसर इस क्वेश्चन का देखिए ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा नाइट्रोग्लिसरीन का। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आइए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। देखिए कह रहा है इसमें कि निम्नलिखित गैस युग्मों में से किसका मिश्रण खानों में अधिकतर होने वाले विस्फोटों का कारण है। तो देखिए वो हो जाएगा यहाँ पे मीथेन प्लस वायु। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देख लीजिए। देखिए फ्रेंड्स कह रहा है इसमें कि निम्न में से कौन सा पदार्थ साबुन बनाने में प्रयुक्त होता है। कौन सा पदार्थ है वो? तो वो पदार्थ है वनस्पति तेल। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा। नेक्स्ट है अपमार्जक क्या है? तो देखिए अपमार्जक जो है यह एक उत्प्रेरक होता है। ऑप्शन नंबर सी जो है इसका सही आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देख लीजिए, कह रहा है कि यूरिया में नाइट्रोजन किस रूप में पाया जाता है। यूरिया में नाइट्रोजन किस रूप में पाया जाता है? तो यह पाया जाता है एमाइड के रूप में। ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा।